नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल Kisan Express में। किसान साथियों, आज की वीडियो में बात करेंगे, अगर आप अमरूद का बाग लगाना चाहते हैं तो आप अमरूद का बाग किस प्रकार लगा सकते हैं। आज की वीडियो में आपको अमरूद का बाग लगाने की एक वैज्ञानिक और विस्तृत विधि के बारे में आपको बताएंगे। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और हमारे वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना न भूलें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। किसान साथियों, अगर बात की जाए अमरूद के बाग की तो हमारे हरियाणा में, यूपी में, पंजाब में जो बाग हैं, बाग बहुत ज़्यादा मात्रा में अब लग चुके हैं, बागों का प्रचलन हो चुका है। क्योंकि अगर आप उसी ज़मीन के ऊपर खेती करते हो तो आप इतनी ज़्यादा कमाई नहीं कर सकते। परंतु अगर बाग की बात की जाए, विशेषकर अमरूद के बाग की अगर बात की जाए तो अमरूद का बाग आपको एक अच्छा खासा मुनाफा दे सकता है। इसलिए जो हमारे इस एरिए के अंदर बागों का प्रचलन बढ़ता जा रहा है। अगर बात की जाए अमरूद के बाग की, अमरूद का बाग कब लगाना चाहिए और कैसे लगाना चाहिए, आज की वीडियो में आपको विस्तार से बताएंगे। और जो आज की वीडियो में हमें जिन बातों के ऊपर हमें चर्चा करेंगे, ये सारी की सारी बातें जो हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी हिसार है वहाँ वहाँ से रिकमेंडेड है। वहाँ पर मैंने क्लास लगाई थी, वहाँ पर मैंने सीखा था और मैं आज आपको इसके बारे में विस्तार से बता रहा हूँ। अगर बात की जाए तो आप फरवरी मार्च में अमरूद का बाग लगा सकते हैं और जुलाई अगस्त के अंदर अमरूद का बाग लगा सकते हैं। लेकिन अगर आप बाग लगाना चाहते हैं तो आप मार्च के अंदर बाग लगाने की शुरुआत करें। जो प्रोसेस होती है पूरी एक लंबी प्रोसेस है और आप मार्च के अंदर उसकी प्रोसेस की शुरुआत करें और जुलाई अगस्त के अंदर या फिर जुलाई के पहले सप्ताह के अंदर जब भी बारिश का मौसम शुरू होता है आप उस समय बाग लगाएं। वो बाग ज़्यादा उचित माना गया है क्योंकि मानसून में या बारिश के मौसम में जो बाग है वो जल्दी तैयार होता है और जल्दी जो पौधे हैं वो अपनी पकड़ बना लेते हैं, यानी कि जाग जाते हैं वो पौधे। क्योंकि पौधों की ट्रांसप्लांटिंग के दौरान जो पौधे हैं वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर जब हम उनको ट्रांसप्लांट करते हैं तो वहाँ पर वो उस जगह के इन्वायरमेंट में ढलने के लिए थोड़ा टाइम ले लेते हैं। कई बार जो पौधे हैं ज़्यादा गर्मी के कारण कुछ पौधे हमारे ख़राब हो जाते हैं, इसलिए आप जुलाई अगस्त के अंदर बाग लगाएं, वो बाग बड़ा उचित रहेगा। उसकी तैयारी आपको मार्च में शुरू कर देनी है। सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको आपके खेत का चयन करना है। आप जब भी आपके खेत का चयन करें तो उसके सबसे पहला काम होता है मिट्टी की जांच करवाना। किसान साथियों, जो हमारा बाग होता है उसकी मिट्टी की जांच करवाना और हमें हमारी फसलों के लिए जो मिट्टी की जांच करवाते हैं उस प्रोसेस में एक डिफरेंट काइंड की प्रोसेस होती है दोनों। क्योंकि जो हमें हमारी सब्जियों के लिए या फिर किसी अन्य फसल के लिए जो मिट्टी की जांच करवाते हैं और जो बाग के लगाने के लिए जो मिट्टी की जांच करवाते हैं उसमें फ़र्क इसलिए होता है क्योंकि जब जो भी हम फसलें लगाते हैं वो ऊपरी सतह पर लग जाती है और जितनी भी हमारी सब्ज़ी है वो भी ऊपरी सतह पर लग जाती है। लेकिन जो अगर हम बाग लगाने की तैयारी कर रहे हैं तो जो बाग की जड़ें हैं वो काफ़ी नीचे तक जाती है, इसलिए हमें नीचे तक की मिट्टी की जांच करवानी पड़ेगी। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए आपको अपने खेत में एक स्टेप बाय स्टेप जो है मिट्टी की जांच करवाने के लिए तैयारी करनी पड़ेगी। उसके अंदर आपको क्या करना है, उसके अंदर आपको एक जगह से सात मिट्टी के सैंपल लेने हैं। एक जगह से सात मिट्टी के सैंपल लेने हैं। उसके अंदर सबसे जो पहला सैंपल है वो आपका ऊपरी सतह का होता है। उसके अंदर आप जीरो से पंद्रह सेंटीमीटर तक का एक सैंपल लेंगे। उसके बाद आप पंद्रह से तीस सेंटीमीटर तक का सैंपल लेंगे और उसके बाद तीस से साठ सेंटीमीटर का, फिर जो चौथा सैंपल है आपका वो साठ से नब्बे सेंटीमीटर का, पांचवा सैंपल आपका नब्बे से एक सौ बीस सेंटीमीटर का, छठा जो सैंपल है आपका एक सौ बीस से डेढ़ सौ सेंटीमीटर का और जो सातवां जो सैंपल है आपका डेढ़ सौ से दो सौ सेंटीमीटर का होगा। क्योंकि हम जितनी गहरी खुदाई करते हैं, ये माना जाता है कि जो अमरूद की जड़ें हैं चार से पाँच फीट तक चली जाती है कई बार, तो उस तरह की जो मिट्टी है अमरूद के लिए वो अच्छी है या नहीं, इसलिए हमें इतनी गहराई तक सैंपल लेने की आवश्यकता होती है। एक बार फिर बता देते हैं आपको, एक जगह से सात सैंपल लेने हैं, पंद्रह से तीस, जीरो से पंद्रह, पंद्रह से तीस, तीस से साठ, साठ से नब्बे, नब्बे से एक सौ बीस, एक सौ बीस से डेढ़ सौ, डेढ़ सौ से दो सौ। वो सैंपल आपको आपके खेत के चारों कोनों से चार जगह से लेने हैं। आप बिल्कुल मेड की मिट्टी ना लें या फिर मेड के बिल्कुल पास से ना लें, क्योंकि वहाँ पर खरपतवार होता है और वो जो कार्बनिक मैन्योर है वो ज़्यादा बढ़ जाता है, कार्बनिक जो मैटर होता है ज़मीन के अंदर। आप वहाँ से पाँच फीट अंदर की चार जगह से सात सात सैंपल लें। प्लस जो आप जो भी आप पानी का प्रयोग करेंगे, आप ट्यूबवेल का प्रयोग करेंगे तो आपको पानी की जांच करवाने की आवश्यकता है कि आपका जो पानी है उस बाग के लिए अच्छा है या नहीं है। इस प्रकार सबसे पहले आप अपने मिट्टी की और पानी की जांच करवाएं। अगर उसमें ये साबित हो जाता है कि आप यहाँ पर इस मिट्टी में और इस पानी द्वारा आप बाग तैयार कर सकते हैं, उसके पश्चात जो आगे की तैयारी है वो शुरू होती है। किसान साथियों, उसके बाद तैयारी होती है कि हमें बाग अगर मान लीजिए हमें एक एकड़ में लगाना है तो हमें कितनी दूरी के ऊपर जो हमारा बाग है वो लगाना है। उसमें दो विधियां हैं। एक जो परंपरागत विधि है उसके अंदर क्या होता है कि जो हम पौधे लगाते हैं 18 बाई 18 के ऊपर जो पौधे हैं अमरूद के वो लगाए जाते हैं। उस बाग की लाइफ 30 से 35 साल बताई गई है, जो हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी हिसार द्वारा रिकमेंडेड है। लेकिन जो आज हाई डेंसिटी के जो हम बाग लगाते हैं उसके अंदर जो दूरियां हैं पौधों की वो कम होती गई है। पहले हम 18 बाई 18 के ऊपर पौधे लगाते थे, फिर पंद्रह पे आ गए, बारह पे आ गए। अब अगर आप बाग लगाना चाहते हो तो आप दस बाई दस पे भी पौधे लगा सकते हैं। लेकिन जो अठारह बाई अठारह का बाग है और दस बाई जो दस का बाग है उसमें फ़र्क ये रहता है कि जो दस बाई दस फीट के ऊपर आप जो पौधे लगाते हो उसकी आपको प्रत्येक वर्ष कटिंग करनी पड़ेगी और 18 बाई 18 में इतनी कटिंग करने की आवश्यकता नहीं होती, क्योंकि पौधे को फैलने के लिए जितना स्पेस चाहिए वो स्पेस उसको बड़ी आसानी से मिल जाता है। इसलिए सबसे पहले आपको आपके खेत के अंदर जिस दूरी पर आप पौधे लगाना चाहते हो उसके हिसाब से आपको निशान लगाने पड़ेंगे। मान लीजिए ये आपका खेत है, ये आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले क्या करना है, ये आपकी अगर खेत की बाउंड्री हो गई तो यहाँ से अगर आप 18 बाई 18 पर पौधे लगाते हो तो आपको ये ये एरिया जो 9 फीट, यहाँ से भी 9 फीट, यहाँ से भी 9 फीट, चारों तरफ से 9 9 फीट छोड़ देना है, क्योंकि जो बाग फैलेगा वो 9 फीट एक तरफ से लेगा जो पौधा है। अगर बात करते हैं 18 बाई 18 की, अगर यहाँ पर आप 10 बाई 10 पे लगाते हैं तो आप यहाँ पर 9 फीट की जगह आप 5 फीट जगह छोड़ सकते हैं किसान साथियों। उसके बाद अगर आप अठारह बाई अठारह पर अगर आप पौधे लगाते हैं तो आपका 110 के पौधे के लगभग एक एकड़ के अंदर लगते हैं। और अगर आप जैसे जैसे उनका जो बीच की दूरी है कम करते जाते हैं वैसे वैसे पौधों की संख्या बढ़ती जाती है। उसके बाद आप अपने खेत में निशान लगा लीजिए। अगर बात की जाए तो मार्च महीने में आप ये प्रोसेस शुरू कर दें। उसके बाद आपको क्या करना है, आपके जहाँ भी निशान लगे हैं, जहाँ पर जितने भी आप पौधे लगा रहे हो वहाँ पर आपको एक गड्ढा खोदना है। गड्ढा खोदने की जो विधि है वो आपको ध्यान से सुननी है और वही इम्प्लीमेंट करनी है। आपको क्या करना है, आपको तीन फीट चौड़ा, तीन फीट लंबा और तीन फीट गहरा गड्ढा खोदना है। मान लीजिए ये आपका जो गड्ढा है ये यहाँ से भी तीन फीट हो, यहाँ से भी तीन फीट हो और तीन फीट ही गहरा हो। उसमें आपको सावधानी क्या बरतनी है, जो आपके गड्ढे की मिट्टी निकलेगी वो जो शुरू की डेढ़ फीट की जो मिट्टी निकलती है वो आपको एक साइड रखनी है और जो उसके बाद डेढ़ फीट की मिट्टी रखनी है वो आपको एक साइड रखनी है और आपको उनकी एक पहचान करनी है। उसकी पहचान के लिए आप जब पहला गड्ढा खोदते हो तो आप एक दिशा का अनुमान लगा सकते हो किस दिशा के अंदर मैं ऊपर वाली मिट्टी डाल रहा हूँ और किस दिशा के अंदर मैं डेढ़ फीट से नीचे वाली मिट्टी डाल रहा हूँ। उसके बाद आपको क्या करना किसान साथियों, वो गड्ढे आपको खुले छोड़ देने हैं। वो गड्ढे आपको पूरा मार्च, अप्रैल, मई वो आपको खुले छोड़ देने। खुले इसलिए छोड़ देने कि अगर आपके ज़मीन के अंदर किसी भी प्रकार की जो फंगस की अगर शिकायत होगी तो आगे मार्च में, अप्रैल में, मई में गर्मी का मौसम है वो फंगस आपकी ख़त्म हो जाएगी। अगर नीमाटोड की शिकायत है तो नीमाटोड आपका ख़त्म हो जाएगा। अगर आपके खेत में डिमक की शिकायत है तो उन गड्ढों के अंदर डिमक भी ख़त्म हो जाएगी। उसके बाद बात आती है जून महीने की या फिर मई के अंतिम सप्ताह के अंदर या फिर जून के पहले सप्ताह के अंदर आपको उन गड्ढों को भर देना है। उसको, उन गड्ढों को भरने के लिए आपको क्या करना है किसान साथियों, जो आपकी डेढ़ फुट की ऊपरी सतह की जितनी मिट्टी थी उसके अंदर उतनी ही देसी गोबर की खाद मिला देनी है आपको। प्लस आपको क्या करना है, एक किलो सिंगल सुपर फॉस्फेट, आपको कोई डीएपी, कोई मैग्नीशियम, जिंक वगैरह कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है। आप केवल एक किलो सुपर प्रति पौधे के हिसाब से आप डालकर और उस मिश्रण को आप गड्ढे के अंदर भर दीजिए। एक बार फिर बता देता हूँ, गड्ढा भरने के लिए आपको क्या करना है कि जो आपकी डेढ़ फीट ऊपरी सतह की जो मिट्टी थी वो प्लस जो आपका गोबर की खाद है उतनी ही मात्रा में, अगर गोबर की खाद की बात की जाए तो पूरी गली सड़ी हुई गोबर की खाद आपको प्रयोग करनी है, आपको कोई कच्ची खाद प्रयोग नहीं करनी है। प्लस एक किलो सिंगल सुपर फॉस्फेट आप वो मिलाकर आप उस गड्ढे को भर दीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है, जो डेढ़ फीट की मिट्टी थी, जो डेढ़ फीट से नीचे तीन फीट तक की जो मिट्टी थी वो आप उस गड्ढे के ऊपर लगाकर गड्ढे को बंद कर दीजिए। वो गड्ढा है जो आपका ज़मीन की सतह से ऊपर हो जाएगा, उसके अंदर कोई बारिश का पानी या कोई खेत का पानी नहीं जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, आप जुलाई के महीने के पहले सप्ताह के अंदर आप उसके अंदर पौधे लगा दीजिए। पौधे लगाने के बाद जब उसके अंदर आप पानी डालते हो, उस पानी के अंदर पंद्रह एम एल क्लोरोपाइरीफॉस बीस परसेंट प्रति पौधे के हिसाब से आप प्रयोग करें, जिससे जो दीमक का प्रकोप है वो ख़त्म हो जाएगा। अगर वैरायटी की अगर हम बात करते हैं तो अगर आप यूपी साइड अगर आप बागवानी करना चाहते हो तो आप सबसे बढ़िया वैरायटी है वहाँ की इलाहाबादी सफ़ेदा, जो आज भी वहाँ पर फेमस है। उसके बाद आप ललित लगा सकते हो, आप सरदार लगा सकते हो, आप पंत प्रभा लगा सकते हो। अगर हरियाणा की बात की जाए तो आप हिसार सफ़ेदा लगाएं। आज के दिन जो हिसार सफ़ेदा की वैरायटी है काफ़ी प्रचलित है और उसका जो फ्रूट है उसका साइज़ भी काफ़ी अच्छा है। उसके बाद आप हरियाणा के अंदर वीएनआर लगा सकते हो, जिसको हम थाई वन के जी बोलते हैं। उसकी सेलिंग में थोड़ी सी दिक्कत होती है, उसकी जो सेलिंग है कुछ विशेष जगहों पर होती है क्योंकि साइज़ बड़ा होता है और यहाँ पर जो हमारे जितने भी कस्टमर हैं वो मीडियम साइज़ के अमरूद खरीदना चाहते हैं, इसलिए आप हिसार सफ़ेदा लगा सकते हो। आप पिंक ताइवान भी लगा सकते हो, उसका भी काफ़ी अच्छा टेस्ट है और फ्रूट तोड़ने के बाद भी उसकी काफ़ी अच्छी लाइफ है। दो तीन दिन तक जो पिंक ताइवान है वो ख़राब नहीं होता तोड़ने के बाद। तो किसान साथियों, आप इस प्रकार अमरूद की बागवानी कर सकते हो। उसके बाद बात आती है उसके रख रखाव की, उसकी एक विस्तृत वीडियो हमें आपको आगे बना कर देंगे। उसमें आप देख सकते हैं कि आप किस प्रकार अमरूद की जो है बागवानी का रख रखाव कर सकते हैं। किसान साथियों, आने वाले वीडियो में आपको खेतीबाड़ी से संबंधित, गार्डनिंग से संबंधित और पशुपालन से संबंधित नई नई जानकारी देते रहेंगे। तब तक बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारे चैनल पर। धन्यवाद। जय हिंद।